दोस्तों, आज कुछ खास लेका आया हूँ आपके लिए, सिर्फ पांच मिनिट रोजाना करोगे और आपको उस लेबल का एनरजी मिलेगे आप सोच नहीं सकते आपकी रोग प्रतिरोग ख्यमता जितनी है उससे कम से कम तीन से चार गुना बढ़ जाएगे बहुत ही सिंपल टेक्निक्स हैं, काफी सारे लोगों को परसनल लेबल पे जो लोग मेरे से मिलते हैं उनको बताया हूँ और लोग करते हैं, सबको फायदा होता है हमारी जो हाथ है ना, कई बार हमारी आदत हैं हम लोग ऐसे भी मुठी-मुठी करते हैं मगर हमें यह पता नहीं है, कि यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है, तो हमारे सरीर के अंदर क्या होता है यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है, तो किस लेबल का चेंजेस हमारे सरीर में होता है किस तरह का केमिकल रियक्शन हमारे अंदर होता है कौन से हर्मोन हमारी अच्छी सिक्रेशन होती है और कौन सा बुरा चीज हमारा कम हो जाता है चाहे हो डिप्रेशन हो आइंजाइटी हो स्ट्रेस हो एक साधार जिबाद है हम लोग ऐसे ही बैट के भी कई लोगों के आदत है ऐसे मुठी-मुठी करते रहें कभी हाथ अकड़ करने के जैसे लगता है कभी कुछ लगता है हम लोग ऐसे मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी-मुठी Middle finger, जहां हमारी टच होती है, राइट हैंड की बात ही बता रहा हूं, तो वह सीधे kidney के reflection area को touch करता है, Ring finger हमारी जहां touch होती है, वह सीधे pancreas के reflection area को touch होता है, उसका जहां nerve end है उसको touch करता है, and little finger जहां touch होती है, वह आपका liver कहलाता है, राइट साइड और लेप्ट साइड में सिर्फ एक ही चीज का अंतर है, वह राइट में है आपका liver, लेप्ट में है आपका heart, लेप्ट का little finger जहां पे touch होती है, that is equal to heart, याने अगर हमने इस तरीके से मुठी बंद करते हैं और खोलते हैं, तो हमारा index finger touch कर गया आपका adrenal gland, middle finger जहां touch हो गया, वह आपका kidney हो गया, और ring finger जहां touch हो गयी वह आपकी pancreas हो गया, और little finger जहां touch हो गयी वह आपका liver हो गया, इधर उसी तरीके से यह adrenal gland जहांने BP point हो गया, इधर आपका kidney point हो गया, यह आपका pancreas जहांने diabetes के लिए हो गया और यह आपका little finger जहां touch हो हो हाट का हो गया, अब सवाल यह है कि हम इसका प्रयोग कैसे करें थेरापिटी के लिए, अपने लिए सिर्फ 5 minute, आप किसी भी जगा पर बैठ लिजे चाहे चैर में हो, बेड पे हो या फिर आसन डालके नीचे बैठ ले, जहां आप comfortable हो, जिस हालत में भी आप हो, दिन में एक या दो बार, 5-5 minutes, मुठी बंद करना है, सांस लेते हुए, और tight करके रखना है, एक दो सेकंड फिर इसको खोलना है, फिर से ऐसे मुठी बंद करनी है, और फिर इसको खोलना है, थोड़ा tight करके दबाईए जिससे की, जो point है वो stimulate हो सेके, point जो है वो थोड़ा दबे, फिर एक दो सेकंड रोकनी है और इसको खोलनी है, इस तरीके से मुठी बंद करनी है, और खोलनी है, यानि आपके मुठी के अंदर आपका अच्छा स्वास्तिय चुपा हुआ है, बस दबाऊगे, वो निकल आएगा, आपकी एनरजी, आपके मुठी में बंद है, आपका बिमारी को दूर करने की ख्यमता, मुठी के अंदर बंद है, बस टाइट करें, और फिर उख खुल के बाहर आएगा, आपकी ब्यूटी, आपके मुठी के अंदर है, टाइट के रिए, दो सेकेंड रो किये, फिर इसको खोलिए, याने जैसे खोलोगे, आपके अंदर खुद को फील होगा कि एनरजी बढ़िया जबरदस्त आ रहा है, मैं थोड़ा इसको योगा और एकी प्रेशर का दोनों को मिला के तयार किया हूँ, कि आप जब भी मुठी बंद करते हो, एक्स्ट्रा एक वारको उसमें जोडा गया है, कि आप सास जरूर लो, जब मुठी खोलते हो तो सास बाहर निकालो, इस तरीके से याने सास लिए, मुठी बंद किये, सास छोड़े, मुठी खोल दिये, दोस् आपके अंदर changes आते जाएगा, जिसको blood pressure है, जिसको kidney का problem है, जिसको आपका diabetes है, जिसको liver में problem है, जिसको heart में problem है, उनके लिए तो ये पुरा रामबान है, जिनको नहीं है, उनको जिन्दे की भरी बिमारी कभी होगा नहीं, अगर आपका heart, liver और आपका kidney, adrenal gland, pancreas, ये सब में, तो बहुत ही छोटा बात थी, मगर इसकी result जो है, बहुत जवरदस्त है, उम्मीद करता हूँ, आप इसको अमल में लाओगे, डेली regular practice करोगे, इसका फायदा आपको जरूर होगा, और इस बात को गांड बना लीजिए, फायदा होना तय है, thank you very much.